अगली खबर में बात करते हैं ग्वालियर की, जहां 117 साल पुराने ग्वालियर व्यापार मेला की धमक प्रदेश नहीं बल्कि पूरे देश में है। दूर दूर से लोग यहां खरीदारी करने और घूमने आते हैं, पर अब ग्वालियर की इस स्थान पर कोरोना की काली छाया भारी पड़ने लगी है। मेला शुरू होने को ही था कि फिर से कोरोना संकट आ खड़ा हुआ है। चीन में बिगड़ते हालात के बाद सरकार ने भी गाइडलाइन जारी कर दी है। यही कारण है कि ग्वालियर व्यापार मेला पर एक बार फिर कोरोना का संकट मंडराने लगा है। हालात ये हैं कि 25 दिसंबर से मेला शुरू होना है, लेकिन अब तक मेले में केवल 30% दुकानों का भी निर्माण नहीं हो सका है। कलेक्टर की गाइडलाइन आने के बाद मेला प्रबंधन भी व्यापारियों को गाइडलाइन के आधार पर दुकानें लगाने को कह रहा है। एक बार फिर हालात पैदा हो गए हैं जो साल 2021 में बने थे, जिसमें व्यापारियों को करोड़ों का नुकसान हुआ था। मेला में कारोबार करने वाला व्यापारी इस समय दहशत में है। वैसे ही बीते 2 साल में कोरोना के चलते व्यापार में काफी नुकसान हुआ है, क्योंकि कोरोना की दूसरी लहर के बीच साल 2021 के बीच में ही मेले को बंद करना पड़ा था, जिसके कारण व्यापारियों को करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ था। वहीं चाइना में कोविड के बिगड़ते हालात और प्रदेश सरकार के अलर्ट के बाद ग्वालियर कलेक्टर ने कोरोना को लेकर गाइडलाइन जारी कर दी है और जरूरत पड़ने पर धारा 144 भी लगाई जा सकती है। ऐसे में व्यापार मेला प्राधिकरण कह रहा है कि मेला कोरोना गाइडलाइन के हिसाब से लगाया जाएगा। अब एक दिन बाद यानी 25 दिसंबर से मेला का शुभारंभ करना था, लेकिन 25% दुकानें भी ठीक से नहीं लगी हैं। शेष दुकानदार अब असमंजस की स्थिति में है। ग्वालियर व्यापार मेला संघ के अध्यक्ष महेश भटकारिया का कहना है कि ग्वालियर व्यापार मेला में 50% दुकानें बाहर मतलब अन्य शहरों व प्रदेशों से आने वाले व्यापारी लगाते हैं। दूसरी लहर के मेले में वह घाटा खा चुके हैं। मेला अभी शुरू भी नहीं हुआ था कि कोरोना की फिर काली छाया आ गई, जिससे व्यापारियों की धड़कन बढ़ गई है। उन्हें डर है पिछली बार की तरह कोरोना का हवाला देकर मेले को बीच में ना रोक दिया जाए। साथ ही सबसे महत्वपूर्ण बात 25 दिसंबर से मेले की शुरुआत होना है, लेकिन अब भी दुकानों का निर्माण होना जारी है। ऐसे में ये भी कहा जा रहा है कि प्राधिकरण ने दुकानों के आवंटन में देरी की है। अब आवंटन किया है तब कोरोना को लेकर राज्य सरकार का अलर्ट जारी है। ऐसे में व्यापारी परेशान है कि वह दुकान लगाएं या ना लगाएं, क्योंकि बीते कोरोना की दूसरी लहर में मेले को बीच में रोकना पड़ा था। ग्वालियर व्यापार मेला प्राधिकरण सचिव निरंजन श्रीवास्तव का कहना है कि ग्वालियर का व्यापार मेला देश और दुनिया में अपनी एक अलग पहचान रखता है, लेकिन जब से देश में कोरोना आया है तब से ग्वालियर व्यापार मेले पर संकट गहरता जा रहा है। हालांकि ग्वालियर व्यापार मेला प्राधिकरण कह रहा है कि मेले का शुभारंभ तय समय पर ही होगा और अगर कोई व्यापारी दुकान या शोरूम नहीं लगाता है तो उसका आवंटन निरस्त कर दिया जाएगा। साथ ही जो शासन ने कोरोना गाइडलाइन निर्धारित की है उसके तहत ही मेला शुरू होगा।
कोरोना को लाकर जो गाइडलाइन जारी हुई है वो शासन प्रशासन का काम है, लेकिन 2 साल बाद कोरोना के बाद ये मेला लगने जा रहा है और जितने भी जनप्रतिनिधि और जो भी नेता जो भी वर्जन देते हैं, कम से कम उनको ये सोचना चाहिए कि ग्वालियर चंबल संभाग ही नहीं, पूरे हिंदुस्तान की जनता नरेंद्र मोदी जी की तरफ और सबकी तरफ देखती है। जब नरेंद्र मोदी जी ने बोल दिया मास्क लगाइए, जब 3-4 साल से इस कोरोना को लोग अभ्यस्त हो चुके हैं और हर आदमी अपनी सुरक्षा के प्रति सजग है। और ये व्यापार की दृष्टि से तो ये मेले की बात आती है तो ये 6 महीने से ओमिक्रॉन 7 हिंदुस्तान में है, तो अब जाकर इतना हल्ला क्यों?